Hello student, K L POLYTECHNIC के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मेरा ये फोर्थ लेक्चर है। मैंने अपने तीसरे लेक्चर में द्रव ईंधन के बारे में बता दिया था कि द्रव ईंधन कौन-कौन से होते हैं, उसका उसमें मान क्या होता है, मतलब उसके उसमें जो है कार्बन हाइड्रोजन की मात्रा कितनी होती है, ठीक है ना, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया था। आज मैं बात करने वाला हूँ द्रव ईंधन के विशिष्ट गुण के बारे में, यानी द्रव ईंधन की पहचान हम कैसे करें, उनका वर्गीकरण, उनकी उपयोगिता और उनके विशिष्ट गुणों के बारे में, ठीक है। तो इसमें पहला पॉइंट है नॉक या नॉकिंग, ठीक है ना। इसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ कि ये होता क्या है, ठीक है ना। जो द्रव ईंधन होते हैं तो उसमें नॉक या नॉकिंग क्या होती है, ठीक है ना। तो आप इसमें देखिएगा, इंजन सिलेंडर में दहन के समय होने वाली अचानक दाब की वृद्धि को नॉकिंग कहते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब आप समझें, जैसे आप देखिएगा जब इंजन स्टार्ट किया जाता है तो स्टार्ट करने के पश्चात उसमें जैसे हथौड़े मारने की जैसी क्या होती आवाज़ आती है, ठीक है ना। तो वो आवाज़ इस नॉकिंग की वजह से ही आती है। क्यों? क्योंकि जब अचानक ईंधन के जलने से जब अचानक वृद्धि हो जाती है तो इस प्रकार की आवाज़ आती है, ठीक है ना। और ये भी ध्यान दीजिएगा कि ये इनका जो ईंधन होता है, ईंधन का इतना तेज संपीड़न होता है, इतना तेज़ी से संपीड़न होता है, तब उन उसमें क्या है, हथौड़े जैसी आवाज़ आती है, ठीक है ना। यानी हम बोल सकते हैं उच्च दाब पर, ठीक है ना, एकाएक वृद्धि हो जाती है, तो वृद्धि होने से ही क्या होती है, ये नॉकिंग की क्रिया उत्पन्न होती है, वही क्रिया नॉकिंग कहलाती है, ठीक है ना। और याद रखिएगा, अगर जिस इंजन में, यानी जिस इंजन सिलेंडर में नॉकिंग की क्रिया ज़्यादा होगी, वो इंजन टूट भी सकता है, यानी उसमें टूट फूट होने की संभावना बढ़ जाती है। आगे देखिए, इससे इंजन में टूट फूट हो सकती है। इस क्रिया को रोकने के लिए कुछ अन्य पदार्थ या तेल मिलाया जाता है। कहने का मतलब यह है कि अगर हम नॉकिंग की क्रिया को रोकना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, तो जो पेट्रोल ईंधन होता है, यानी जो पेट्रोल ईंधन होता है, उसमें हम कुछ ऐसा पदार्थ मिला दें कि जिसमें एकाएक वृद्धि से, यानी एकाएक दाब की वृद्धि से नॉकिंग क्रिया ना हो, ठीक है ना। तो उसमें जैसे हम लोग मिलाते हैं, एक होता है टेट्रा इथाइल रेड, ठीक है ना, एक होता है tetra tetra ethyl ethyl lead होता है, ठीक है ना, टेट्रा इथाइल लेड। इसको मिला देने से इसमें नॉकिंग की क्रिया बहुत कम हो जाती है, ठीक है ना। कुछ और पदार्थ हैं जैसे आ, हमारा हो गया ब्रोमाइड हो गया, ठीक है ना, और एथाइल हो गया, एथाइल एल्कोहल हो गया, बेंजीन हो गया, इन सबको मिला देने से क्या होता है कि आ, डीजल इंजन हो गया या पेट्रोल इंजन हो गया, इसमें नॉकिंग की क्रिया क्या होगी, बहुत कम होती है, ठीक है ना। जैसे डीजल इंजन में कुछ अलग पदार्थ मिलाए जाते हैं और पेट्रोल में कुछ अलग मिलाए जाते हैं। डीजल में हम एसीटोन को मिलाएंगे, इथाइल नाइट्रेट को मिलाएंगे, ठीक है ना। तो देखिए दोनों ईंधन में सेम चीज़ नहीं मिलाते, उसमें अलग अलग चीज़ें मिलाते हैं, ठीक, उससे नॉकिंग क्रिया बहुत कम हो जाती है। और ये भी आप देखिएगा, जब ईंधन जब जलता है ना, तो ईंधन के जलने से जब दाब बढ़ जाता है, तो दाब के बढ़ जाने से जो उसमें उसका जो दहन होता है, ठीक है ना, उसके अंदर जो दहन होता है, जो ज्वलन क्रिया होती है, वो इतनी तेज़ी से होती है कि इंजन पे बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है। और इंजन पे दबाव पड़ने से क्या होता है कि हमारा इंजन यानी हमारे इंजन के फटने के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है ना। अब अगला पढ़ते हैं श्यानता, ठीक है ना, विस्कोसिटी, ठीक है ना। इसमें दिया है जब कोई द्रव बहता है तो द्रव के अंदर अणुओं के आपसी घर्षण से प्रवाह के रोकने की प्रवृत्ति को श्यानता कहते हैं, ठीक है। जैसे आप देखिए कोई कोई द्रव बह रहा है, ठीक है ना, कोई द्रव बह रहा है, ठीक है ना, तो द्रव के बहने से इसके अंदर जो अणु होंगे, ठीक है ना, तो वो आपस में घर्षण करेंगे, तो जब वो ज़्यादा घर्षण करेंगे तो वो द्रव बहुत कम बहेगा, यानी उसकी बहने की प्रवृत्ति बहुत स्लो हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है ना। तो वही प्रवृत्ति हमारी क्या कहलाती है, श्यानता कहलाती है, ठीक है ना। अब आगे देखिएगा, अगला आपका है वाष्पशीलता, ठीक है ना। और एक बात और ध्यान रखिएगा कि द्रवों की जो श्यानता होती है, ठीक है ना, जो द्रवों की श्यानता होती है वो तापमान के बढ़ने से क्या होती है, घटती है। अर्थात हम ये बोल सकते हैं कि जो द्रव होते हैं, द्रव ईंधन होते हैं, यदि तापमान को बढ़ा दिया जाए तो श्यानता क्या होगी, घट जाएगी। लेकिन इसका उल्टा होता है जो गैस होते हैं, गैसी जो ईंधन होते हैं, गैसी ईंधन में जो है ना, तापमान के बढ़ जाने से श्यानता भी क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है ना। और इसमें क्या होता है कि श्यानता का मतलब ये होता है, श्यानता का मतलब ये है ना कि द्रव कितना गाढ़ा है और कितना पतला है। यानी श्यानता से हमें ये आ, आ, मतलब जानकारी मिलती है कि हमारा द्रव्य जो द्रव है, द्रव्य नहीं द्रव जो है वो कितना गाढ़ा है, कितना आ, आ, कहने का मतलब कितना पतला है, ठीक है ना। और आप जानते ही हैं जो जितना ही पतला होगा वो उतने तेज़ी से बहेगा और उसमें जो अणु होंगे बहुत कम घर्षण करेंगे। और जो द्रव मोटा होगा, यानी जो द्रव कहने का मतलब ज़्यादा गाढ़ा होगा, गाढ़ा होगा तो गाढ़ा होने से क्या होगा, गाढ़ा होने से उसमें आ, उसके जो अणु होंगे ना आपस में बहुत ज़्यादा घर्षण करेंगे और उसको बहने से क्या करेंगे, रोकेंगे। और जाहिर सी बात है अगर हमारा ईंधन गाढ़ा होगा तो जैसे हमारे पेट्रोल इंजन हो गए, डीजल इंजन हो गए, अगर इसमें जब इसमें जब हम ईंधन को डालेंगे ना तो इनका जो कंप्रेसर होता है, जो पाइपें होती हैं, उसमें जाके ये क्या करेंगे, रुक जाएंगे, यानी बहुत स्लो बहेंगे, जिससे हमारा ईंधन जलने के लिए जल्दी मतलब पर्याप्त मात्रा में पहुंच नहीं पाएगा, ठीक है ना। अगला है वाष्पशीलता। किसी पदार्थ की वाष्पित होकर गैस बन जाने की प्रवृत्ति को वाष्पशीलता कहते हैं। इसमें क्या होता है, तापमान के बढ़ने से बढ़ती है। वाष्पशीलता तापमान के बढ़ने से क्या होती है, बढ़ती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं इस ब्रह्मांड में जितने भी द्रव हैं लगभग सारे द्रव क्या होते हैं, वाष्पशील होते हैं, ठीक है ना। यानी खुले द्रव के ऊपरी तल पर सदैव कुछ न कुछ क्या होती हैं, वाष्प रहती हैं, ठीक है ना, या कुछ न कुछ वाष्प बन ही जाती हैं। और ये जो वाष्पशीलता होती है, जैसे जैसे तापमान बढ़ता है वाष्पशीलता भी क्या होती है, बढ़ती जाती है, ठीक है ना। अगला टॉप, अगला हेडिंग है फ्लैश पॉइंट। अब इसे थोड़ा सा बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्लैश पॉइंट। वह न्यूनतम तापमान जिस पर किसी तेल या ईंधन का वायुमंडलीय वायु के साथ मिलकर जलता है जब उसके पास एक लौह ले जाया जाता है। कहने का मतलब कोई ऐसा ईंधन है जैसे पेट्रोल हो गया, ठीक है ना, पेट्रोल हो गया। अब क्या है ना, अगर हम इसके पास एक लौह ले जाएंगे यानी तीली लेके जाएंगे तो ये वायु के साथ जब जलने लगेगा और जलने के बाद पाँच सेकंड से पहले ही क्या हो जाए, बुझ जाए, ठीक है ना, उससे ज़्यादा ना जले, वही उसका क्या कहलाता है, फ्लैश पॉइंट कहलाता है। जैसे आप देखेंगे जो पेट्रोल होता है ये वाष्प बन के जब उड़ता है ना तो उसमें जब हम थोड़ा सा तीली मारते हैं तो तुरंत पकड़ के तुरंत क्या हो जाता है, बुझ जाता है, ज़्यादा टाइम तक वो जलता नहीं है। बात समझ में आ रहा है ना। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो फ्लैश पॉइंट होता है, फ्लैश पॉइंट होता है, जैसे आप देखे होंगे जो तेल ओल होता है, जब तेल ओल को क्या किया जाता है, खौलाया जाता है, तो जब हम उसे अधिक मात्रा में खौलाते हैं ना तो वो तेल क्या होता है कि बहुत ज़्यादा गर्म कर देते हैं तो वो वाष्प बन के उड़ने लगता है। जब वाष्प बन के उड़ने लगता है तो उसमें जब हम थोड़ी सी तीली लगा देते हैं या हम लौह लेके जाते हैं वो तुरंत पकड़ता है और पाँच सेकंड तक जलने के बाद उसके पहले ही क्या हो जाता है, बुझ जाता है। तो वही उसका क्या होता है, उस द्रव का फ्लैश पॉइंट कहलाता है। बात समझ में आ गई ना। अब अगला पॉइंट है फायर, फायर के बारे में देखते हैं। द्रव ईंधन का वह न्यूनतम तापमान जिस पर वह सामान्य दशाओं में ज्वाला के समीप ले जाने पर, मतलब ज्वाला यानी जब हम लौह जलाते हैं उसके समीप अगर लेके जाते हैं तो तुरंत क्या होता है, जलने लगता है, ठीक है ना। और यह क्रिया काफ़ी टाइम तक होती है, वही उसकी क्या कहलाती है, यह प्रज्वलनांक कहलाती है, ठीक है ना। और आप एक बात नोट कर लीजिए, जो फ्लैश पॉइंट होता है ना वो 60 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर होना चाहिए। अगर फ्लैश पॉइंट की बात हो रही है, फायर नहीं, फ्लैट फ्लैश पॉइंट अगर 60 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर नहीं होगी ना तो उससे कम होगी, तो हमारा थोड़ा सा, जिसे हमारा पेट्रोल हो गया, जब वायु में उड़ता है ना तो थोड़ा सा भी अगर चिंगारी या कोई भी थोड़ा सा उसको लौह मिला तो तुरंत क्या होती है, आग पकड़ लेती है। और एक बात और याद रखिएगा, जिस ईंधन में फ्लैश पॉइंट सैंतीस पॉइंट एट डिग्री सेंटीग्रेड से कम होता है उसे ज्वलनशील कहा जाता है। और इससे ऊपर के तापमान वाले ईंधन को हम क्या कहते हैं, दहनशील। जैसे हमारा गैस हो गया, गैस को अगर हम बोलेंगे ना तो जो एलपीजी होता है ना वो ज्वलनशील गैस होता है, यानी वो तुरंत आग पकड़ लेता है, ठीक है ना। उसके पास थोड़ी सी लौ के जा, लौ लेके जाएँगे ना वो तुरंत क्या होने लगता है, जलने लगता है, ठीक है ना। अब अगला हमारा है जमाव बिंदु, ठीक है ना। जमाव बिंदु को बिंदु को हम बोलते हैं फ्रीजिंग पॉइंट। ये तो बहुत ही सिंपल है। जैसे आप देखे होंगे कि जो द्रव, कोई भी द्रव, जो द्रव नहीं, कोई भी द्रव जिस टेम्परेचर पे, जिस तापमान पे जम जाता है वही उसका क्या कहलाता है, फ्रीजिंग पॉइंट कहलाता है। वह तापमान जिस पर कोई द्रव ईंधन, कोई द्रव ईंधन ठोस अवस्था में बदल जाए उसी को हम कहते हैं जमाव बिंदु कहते हैं। यदि किसी ठंडे प्रदेश में द्रव ईंधन का प्रयोग किया जाता है तो उसे कुछ ऐसा, उसमें कुछ ऐसा तेल मिला देते हैं जिससे वो जल्दी ना जमे। सोचिए, जमाव बिंदु अगर बहुत ज़्यादा रहेगा यानी जमने की क्रिया बहुत तेज़ होगी, तो जैसे ठंडे प्रदेश हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, ठीक है ना, तो जो ठंडे प्रदेश हैं वहाँ पे जब हम डीजल ईंधन, डीजल और पेट्रोल ईंधन का प्रयोग करेंगे यानी लिक्विड ईंधन का प्रयोग करेंगे तो जमने के चांस ज़्यादा रहेंगे। तो उसके इंजन में जो पाइपें होती हैं, ठीक है ना, जो नोजल होता है, तो ये उसमें जम जाएँगी और जमने से अगर हम अपने इंजन को स्टार्ट करेंगे तो जल्दी स्टार्ट नहीं होंगे, ठीक है ना। इससे ये हमारा एक वीक पॉइंट है, ठीक है ना। तो इसलिए हम ये करते हैं कि उसमें कुछ ऐसी चीज़ें मिला देते हैं वो, ताकि वो जल्दी जमे ना, ठीक है ना। अगला पॉइंट है घनत्व। घनत्व क्या होता है, घनत्व के बारे में देखिएगा, जिसे बोलते हैं डेंसिटी, ठीक है ना। घनत्व तो किसी पदार्थ के घनेपन को बताता है, ठीक है ना, अर्थात वह पदार्थ कितना सघन है या कितना विरल है। सघन का मतलब होता है गझिन और विरल का मतलब होता है दूर दूर।
अतः हम कह सकते हैं कि किसी पदार्थ के एक आयतन में जितना द्रव्यमान होता है उसे उस पदार्थ का घनत्व कहते हैं। जैसे आप कल्पना करिए, जैसे तेल हो गया और पानी हो गया, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो पानी होता है ना, इसके अणु तेल की अपेक्षा थोड़ा दूर दूर होते हैं, जबकि तेल जो होता है इनके अणु थोड़ा सा पास पास होते हैं। मतलब तेल के अणुओं जो रहते हैं ना उसमें वो सघन होते हैं, ना कि विरल, ठीक है ना। तो घनत्व का मतलब यही है कि हमारा तेल क्या है, कितना घना है, कितना सघन है, कितना विरल है। बात समझ में आ गई ना। अगला हमारा पॉइंट है राख, अस, ठीक है ना। न जलने वाले अशुद्ध पदार्थ जो दहन के पश्चात बच जाते हैं राख कहलाते हैं। देखिए, हालांकि जो हमारे द्रव ईंधन होते हैं इसमें राख बहुत कम मिलते हैं। जैसे लकड़ी हो गया, ये ठोस ईंधन है, कोयला हो गया, ये भी ठोस ईंधन है। जब इसको हम जलाते हैं तो इसमें देखिए जलने के पश्चात जो अवशेष फिर नहीं जल पाता है वही राख कहलाता है, ठीक है ना। उसे हम अस बोलते हैं या राख, ठीक है ना। लेकिन हमारा जो द्रव ईंधन होता है, द्रव ईंधन में राख बहुत कम होती है, न के बराबर होती है, ठीक है ना। अब अगला पॉइंट है और लास्ट पॉइंट है, ठीक है ना। हालांकि जितने पॉइंट मैंने बताया है ये सारी पॉइंट ये आपके सिलेबस में नहीं दिया हुआ है, मतलब इनका परिभाषा नहीं दिया हुआ है। मैंने आपको परिभाषा सही समझा दिया, बस उसमें आपको पॉइंट पॉइंट करके लिखना है कि उसके गुण क्या होते हैं, ठीक है ना। तो इसमें है ऑक्टेन और सीटेन नंबर। अब ऑक्टेन नंबर और सीटेन नंबर से मतलब क्या होता है, इससे हम समझ क्या सकते हैं, ठीक है ना। Octane number, octane number petrol engine में तेल के नॉकिंग को और सीटेन नंबर डीजल इंजन में तेल के नॉकिंग को दर्शाता है। कहने का मतलब है जो पेट्रोल इंजन होता है तो ऑक्टेन उसमें नॉकिंग कितना है, नॉकिंग की क्रिया कितनी है उसको दर्शाता है, और सीटेन नंबर डीजल इंजन के तेल में नॉकिंग को दर्शाता है कि उसमें जो ईंधन है जलने के बाद कितना ज़्यादा दबाव से, कितने तेज़ी से जल रहा है। जैसे आप देखे होंगे जो पेट्रोल होता है उसमें अगर हम थोड़ी सी आग लगाएंगे तो तुरंत तेज़ी से फैलता है। जब तेज़ी से फैलेगा तो जब हम उसको एक इंजन में, एक बंद जार में रखेंगे, जब जार में रखेंगे, कहने का मतलब है एक क्षेत्र में, एक बाउंड्री में रखेंगे, तो जलने के बाद बहुत ज़्यादा दबाव बनाएगा, ठीक है ना। अगर बाउंड्री में रखेंगे, ठीक है ना, एक बाउंड्री में रखेंगे, मान लीजिए एकदम क्लोज रहेगा, इंसुलेटेड, कहने का मतलब है आइसोलेटेड, ठीक है ना। कहने का मतलब है जैसे हमारा इंजन हो गया, मोटरसाइकिल का इंजन, उसमें जब ईंधन जलता है ना, तो ईंधन के जलने से यानी पेट्रोल के जलने से इतना तेज़ी से वो आग पकड़ता है कि उसमें अचानक उसके दाब में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। जब वृद्धि हो जाती है तभी हमारा जो इंजन होता है ना, इंजन में ठक ठक की आवाज़ आती है, मतलब उसमें एक हथौड़े जैसी तीव्र आवाज़ आती है, ठीक है ना। और ये आवाज़ नॉकिंग क्रिया कहलाती है। अगर ये आ, ये क्रिया बहुत ज़्यादा हो जाए तो हमारे इंजन के फटने के चांस ज़्यादा हो जाएंगे, जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया था, ठीक है ना। तो ऑक्टेन नंबर ये प्रदर्शित करता है कि हमारे पेट्रोल इंजन में नॉकिंग का लक्षण कितना है, यानी कितने नॉकिंग है इसमें, यानी नॉकिंग के लक्षण को क्या करता है, प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। ऑक्टेन और सीटेन, ऑक्टेन पेट्रोल इंजन में नॉकिंग के लक्षण को प्रदर्शित करता है, सीटेन डीजल इंजन में नॉकिंग के लक्षण को क्या करता है, प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। ईंधन का ऑक्टेन नंबर जितना अधिक होगा वह पेट्रोल इंजन में उतनी ही कम नॉकिंग पैदा करेगा और वह इंजन बहुत ही अच्छा माना जाएगा, ठीक है ना। और इसके पश्चात जो डीजल इंजन होता है, डीजल इंजन यानी सीटेन नंबर जितना अधिक होगा डीजल इंजन में उतना ही कम नॉकिंग पैदा होगा और वह इंजन उतना ही अच्छा माना जाएगा। बात समझ में आ रहा है ना। और अगला पॉइंट है, आप समझिए कि अगर ऑक्टेन नंबर को बढ़ा देंगे तो जो diesel engine sorry petrol engine होगा उसकी शक्ति भी क्या होगी, उसमें सब बहुत ज़्यादा शक्ति पैदा होगी। और उसकी प्र, उसी प्रकार सीटेन नंबर को बढ़ा देंगे तो पेट्रोल इंजन में बहुत ज़्यादा शक्ति पैदा होगी, यानी बहुत ज़्यादा शक्ति पैदा करेगा, ठीक है ना। तो स्टूडेंट आपको जो भी पॉइंट हो, जो भी पॉइंट आपको, जो भी टॉपिक आपको समझ में ना आया हो, आप कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है ना। मैं उसको आपको दोबारा समझा दूंगा और जितना भी पॉइंट यहाँ पे बताया गया है सबको आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है ना।